नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर मैं आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुका हूं। अगर आपके भी परिवार में घर में बेटी है तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज़रूर वॉच करिएगा, क्योंकि sukanya samriddhi yojana के अंतर्गत पांच बड़े बदलाव किए गए हैं, जिसके बारे में मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूं। दोस्तों, अगर आप sukanya samriddhi yojana के अंतर्गत अप्लाई करते हैं तो पढ़ाई व शादी के लिए जो भी खर्च होगा वह सरकार की तरफ से दिया जाएगा। नए नियम क्या लागू किए गए हैं उन सभी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करता हूं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत सरकार द्वारा अलग-अलग राज्य में बेटियों के लिए कई सारी योजनाएं चलाई गई हैं, जिसके अंतर्गत बेटियों को लाभ दिया जाता है, चाहे वह पढ़ाई के लिए हो या फिर दोस्तों वह आपकी बेटी की शादी के लिए हो। दोस्तों, उन्हीं में से एक योजना है जिसका नाम मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, sukanya samriddhi yojana, जिसमें पांच बड़े बदलाव कर दिए गए हैं। दोस्तों, अपनी बेटी के लिए sukanya samriddhi yojana में अगर आपने अप्लाई किया हुआ है तो आपके लिए यह जानना अनिवार्य हो जाता है कि इसमें जो बड़े बदलाव है वह क्या किए गए हैं। तो मैं आपको पांच यहाँ पर बदलाव बताने जा रहा हूँ जो सरकार द्वारा कर दिए गए हैं। नंबर एक, sukanya samriddhi yojana के अंतर्गत खोले गए खातों को पहले दो परिस्थितियों में बंद किया जा सकता था। पहला, जब बेटी की मृत्यु हो जाती थी तो बैंक खाते को बंद कर दिया जाता था, यानी कि जो समृद्धि योजना चलाई जाती थी उसको वहीं पर ही समाप्त कर दिया जाता था। लेकिन जो दूसरी कंडीशन है, दूसरी कंडीशन में यदि बेटी के रहने का अस्थायी पता बदल जाता है, यानी कि अगर बेटी का अस्थायी पता बदल जाता है, बेटी कहीं पर कदर, कहीं अदर स्थान पर जाकर रहने लगती थी, तो ऐसी सिचुएशन में भी दोस्तों बेटी का जो अकाउंट है वह बंद कर दिया जाता था। लेकिन नए नियमों के अनुसार अब बेटी की जानलेवा बीमारी को भी इसमें जोड़ दिया गया है, यानी कि अगर बेटी को कोई खतरनाक बीमारी हो जाती है और उनकी मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में भी बेटी को लाभ दिया जाएगा और अकाउंट को दोस्तों बंद कर दिया जाएगा। दोस्तों, इसमें आपको कुछ इन्वेस्टमेंट करना होगा जिससे कि आप अपनी बेटी के लिए पूरा खर्च आसानी से निकाल पाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर जो नंबर दो नियम है वह है, पहले इस योजना में दो बेटियों के खाते खोले जा सकते थे। जी हाँ दोस्तों, दो बेटियों के खाते पर अस्सी सी के अंतर्गत टैक्स छूट का लाभ मिलता था। तीसरी बेटी पर यह फायदा नहीं होता था, यानी कि दो बेटियों को अस्सी सी के अंतर्गत यहाँ पर दोस्तों लाभ दिया जाता था, लेकिन तीसरी बेटी को नहीं मिल पाता था। लेकिन अगर बात करें नए नियमों की, तो दोस्तों नए नियमों के अंतर्गत एक बेटी के बाद यदि जुड़वा बेटी पैदा होती है तो यह लाभ उनको भी मिलेगा। धारा अस्सी सी के अंतर्गत दोस्तों लाभ बेटी को दिया जाएगा। यानी दोस्तों अगर पहली बेटी होती है और दूसरे जन्म में दो जुड़वा बेटी जन्म लेती है तो तीनों बेटियों को यहाँ पर लाभ दिया जाएगा एक परिवार में। वहीं दोस्तों बात करें अगर आपके नियम नंबर तीन की, तो कन्या समृद्धि खाते में सालाना दो सौ पचास रुपये कम से कम आपको इन्वेस्टमेंट करना होता है। यानी कि दोस्तों एक साल में आपको दो सौ पचास रुपये जमा करने होते हैं अपनी बेटी के अकाउंट में। दो सौ पचास रुपये दोस्तों कुछ ज़्यादा भी नहीं है एक साल में। अगर आप महीने का यहाँ पर एस्टिमेट निकालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा कम निकलेगा। तो दोस्तों इस राशि को, इस राशि के जमा नहीं होने पर, यानी कि अगर आप साल में यह राशि जमा नहीं करते हैं तो डिफ़ॉल्ट मान लिया जाता है। लेकिन नए नियमों के अनुसार दोस्तों अगर बात करें तो दोस्तों अगर आप अपनी बेटी का अकाउंट यानी कि जो अमाउंट होता है वह जमा नहीं कर पाते हैं तो आपके खाते में जो ब्याज होगा वह लगातार बढ़ता रहेगा। यानी दोस्तों नए नियमों के अंतर्गत अगर खाते को दोबारा से एक्टिव नहीं किया जाता है तो मैच्योर होने तक खाते में जमा राशि पर लागू दर से ब्याज मिलता रहेगा। पहले डिफ़ॉल्टर खाते पर पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट के लिए लागू दर से ब्याज मिलता था। वहीं दोस्तों अगर बात करें नियम नंबर चार की, तो दोस्तों पहले नियमों के अनुसार बेटी दस साल से ही खाते को ऑपरेट कर सकती थी, लेकिन अब हाल ही में सरकार द्वारा जो नए नियम लागू किए गए हैं, नए नियमों के अंतर्गत अस्सी सॉरी अट्ठारह साल की, गलती के लिए माफ़ी चाहेंगे, अट्ठारह साल की आयु से पहले बेटी का खाता ऑपरेट करने की मंजूरी नहीं दी जाएगी। यानी कि दोस्तों बेटी अब 18 साल से पहले अपने अकाउंट को ऑपरेट नहीं कर पाएगी। जो ऑपरेट करने वाले होंगे वह उनके सदस्य होंगे, परिवार वाले होंगे, पिता या फिर दोस्तों जो उनकी माता होगी वह ऑपरेट कर पाएंगी। दोस्तों नियम नंबर जो यहाँ पर पाँच है वह है नए नियमों के अंतर्गत, दोस्तों नए नियमों के अंतर्गत खाते में गलत ब्याज डालने पर वापस पलटने के प्रावधान को हटा दिया गया है।
इसके अलावा खाते का वार्षिक ब्याज वित्तीय वर्ष के अंत में क्रेडिट किया जाएगा। दोस्तों, इसमें आप अपनी बेटी के लिए 18 वर्ष तक पैसा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जब आपकी बेटी की उम्र 18 वर्ष हो जाती है तो दोस्तों आप अपनी बेटी के लिए पढ़ाई के खर्च के लिए उसमें से 50 परसेंट पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन जो टोटल पैसा निकला निकाला जाएगा, जो पैसा आप जमा करेंगे, वह 21 वर्ष की आयु में ही आप निकाल सकेंगे जब आपकी बेटी की शादी होगी। तो दोस्तों, अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप सीधा कमेंट बॉक्स में जाकर सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। साथ ही दोस्तों, आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। तो दोस्तों, आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।